आप देख रहे हैं Super Group और मैं अमन शर्मा। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ यूजीसी का नया गाइडलाइन आया है और पार्ट थर्ड वाले बच्चों के लिए बहुत ही बड़ी अपडेट है जो कि मैं बताने वाला हूँ। उनका कुछ एग्जाम कुछ एग्जाम हुआ था और कुछ एग्जाम उनका होने वाला था, ठीक है।
हमे वएह दिना सबके कखनो बात हमर तऽ बात नन्दने नहि
तो उसके बारे में मैं अभी आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कुछ एग्जाम होने वाला था और कुछ एग्जाम उनका बचा हुआ था, तो वो एग्जाम उनका होगा या नहीं होगा, ये सारे डिटेल्स इसमें अपडेट दिया गया है।
बेटा।
तो चलिए हम आपको ये अपडेट दिखाते हैं कि क्या अपडेट दिया गया है दोस्तों। तो हम दिखाते हैं, अभी खोलते हैं इसको और आपको दिखाते हैं हम। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो है एक नोटिस जो है वो अपडेट किया गया है, जो नोटिस मैंने यहाँ आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ। क्योंकि यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है, यूजीसी की गाइडलाइन पर सुप्रीम कोर्ट की मोहर, कहा विश्वविद्यालय में फाइनल ईयर की परीक्षा के बिना पास नहीं किया जाए किया जा सकता है बच्चों को, ठीक है। तो इसके रिगार्डिंग मैं भी आपको बता दूं, देश भर के कॉलेज और विश्वविद्यालयों में स्नातक कोर्स कोर्सेज की फाइनल ईयर परीक्षाओं को लेकर यूजीसी के दिशा निर्देश पर सुप्रीम कोर्ट ने भी मुहर लगा दी है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यूजीसी की अनु अनुमति के बिना राज, राज्य एग्ज़ाम रद्द नहीं कर सकते। फाइनल ईयर की परीक्षाएं आयोजित किए बिना छात्रों को पास नहीं किया जा सकता। राज्यों को 30 सितंबर तक एग्ज़ाम कराने होंगे। तो दोस्तों 30 सितंबर तक आप लोग एग्जाम होने की संभावना है पार्ट थर्ड वाले बच्चों के लिए, तो ये आप जो है देख लीजिएगा, ठीक है। न्यायालय न्यायालय ने कहा कि जो राज्य 30 सितंबर तक अंतिम वर्ष की परीक्षा करने के इच्छुक नहीं हैं, उन्हें यूजीसी को इसकी जानकारी देनी होगी। शीर्ष अदालत ने अपने फैसले में यूजीसी के 6 जुलाई के सर्कुलर को सही ठहराते हुए कहा कि आपदा प्रबंधक अधिनियम के तहत राज्य महामारी को ध्यान में रखते हुए परीक्षा स्थगित कर सकते हैं, लेकिन इन्हें उन्हें यूजीसी के साथ सलाह सलाह मशवरा करके नई तिथि तय करनी होगी। कहने का मतलब ये है दोस्तों साफ साफ कि आप लोगों का एग्ज़ाम होना ही होना है, वो तीस सितंबर तक आप लोगों का एग्ज़ाम ले लिया जाएगा दोस्तों। और ये यूजीसी का यूजीसी को आगे कोर्ट ने भी आदेश दे दिया है और यूजीसी का भी कहना यही है, तो बिना एग्ज़ाम के आप लोगों को पास नहीं किया जाएगा। दोस्तों ये अपडेट थी जो कि यूजीसी के रिगार्डिंग था, जो कि यूजीसी अपडेट दी थी कॉलेज कॉलेज के लिए, यूनिवर्सिटी के लिए, यूनिवर्सिटी को एग्ज़ाम लेना ही पड़ेगा तीस सितंबर तक। तो आप लोग रेडी हो जाइए, आप लोगों का एग्जाम तीस सितंबर तक होने वाला है। आप लोग अगर कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी सवाल पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स कर सकते हैं, ठीक है। बाकी आपसे हम फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, अगली वीडियो में बातें करते हैं दोस्तों। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।